स्पेस साइंस की रिवुलुशनरी डेट 4 ओक्टोबर 1957 इस दिन दुनिया की सबसे पहले सेटलाइट स्पूतनिक फर्स्ट को स्पूतिक रोकेट के द्वारा धर्ती की सबसे लोवर ओर्बिट में स्थापित किया गया था स्पूतनिक रोकेट को सोवियत संग रूस के सेरजई कौरोलेव के द्वारा त्यार किया गया था ये रोकेट बिना क्रियूल मेंबर के ट्रांस्मिटर और्बिटल वैक्टर रोकेट था जोकी ट्रांस्मिटर के द्वारा ओपरेट होता था स्पूतनिक रोकेट ने धर्ती के 21 दिनों में 1440 चक्रपूरे किये स्पूतनिक रोकेट तीन महिने तक अंतरिक्ष में रहा और पृत्वी की परिकर्मा की और तीन महिने बाद पृत्वी के वायुमंडल में प्रेश करते हुए यह जलकर नश्ट हो गया इस रोकेट अभियान के बाद अंतरिक्ष विज्ञान में करांती सी ही आ गए थी तो कैसा लगा आपको यह शौकिंग फैक्ट जानकर हमें कमंट शेक्षन में ज़रूर बताएं QW से आपको एक प्यार भरा सलाम